स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। सभी मित्रों को सुप्रभात, very good morning to all of you. उनहत्तर हज़ार भर्ती अपडेट में छत्तीस पाँच सौ नब्बे नवनियुक्त शिक्षकों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, जिसका वो बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। विद्यालय आवंटन से संबंधित विस्तृत आदेश कल देर रात में जारी कर दिया गया है बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा। जो पीडीएफ जारी की गई उसमें डिटेल एक एक चीज़ों पर स्पष्टीकरण दिया गया है कि विद्यालय आवंटन किस प्रकार से किया जाएगा, क्या आधार रहेगा, अगर दो समान अभ्यर्थी या कह सकते हैं नवनियुक्त शिक्षक होंगे तो उनको किस आधार पर वरीयता किसको दी जाएगी वगैरह वगैरह, और जो अनुपस्थित रह जाता है उसको कहाँ पर मौका मिलेगा नहीं मिलेगा, कब तक विद्यालय आपको ज्वाइन करना है, ज्वाइन करने की तारीख भी, सारी चीज़ें पूरी पीडीएफ में इसमें स्पष्ट तरीके से मेंशन है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं सारी डिटेल जानकारी के लिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं छोटे से प्रमोशनल नेट के साथ। इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म अनअकैडमी लेकर आए आप सभी के लिए अनअकैडमी प्लस फीचर्स, जिस पर घर बैठे आप लाइव क्लासेस कंफर्टेबली अरेंज कर सकते हैं। अनलिमिटेड एक्सेस रहेगा सभी कोर्सेज पर, लाइव क्लासेस। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है आप सभी के लिए कि practice test batches course mentorship guidance exhaustive coverage रहेगा, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस होंगे, लाइव टेस्ट सीरीज अरेंज कराई जाएगी और स्टडी मटेरियल पीडीएफ फॉर्म मिलेगा। सभी चीज़ों के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Unacademy comprehensive batch course on UPTET 2021, जिसमें टॉप एजुकेटर जैन 25 से मार्च 6 तक आप सभी के लिए प्रिपरेशन करा रहे हैं। एनरोल फटाफट करिए, डिस्क्रिप्शन में सभी चीज़ों के लिंक है। India top educator for CTET final marathon series for CTET 2021 free marathon classes हैं। 24 जैन से 30 जनवरी तक प्रिपरेशन है और आप सभी Rai Educational व्यूवर्स सब्सक्राइबर के लिए सबसे बड़ा बेनिफिट है, आप एक्स्ट्रा कोई भी पेड कोर्स खरीदते हैं, राय टी टी छोटा सा रेफरल कोड है R A I T T, और इसको यूज़ कर कर आप एक्स्ट्रा टेन परसेंट का बेनिफिट पा सकते हैं। सभी चीज़ों के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप TET plus subscription one month, three month, six month, twelve month या ट्वेंटी फोर मंथ का भी ले सकते हैं। Let's crack it. तो चलिए पूरी डिटेलिंग कर लेते हैं इस पीडीएफ में। एक एक पॉइंट को मैं क्लियरिफाई करूंगा। सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज द्वारा ये जारी किया गया, जिसमें समस्त बीएसएस को, जितने भी ज़िले हैं उन ज़िलों के बीएसएस को ये दिया गया है और उसमें स्पष्ट है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय में योजित विशेष अनुज्ञा याचिका वगैरह वगैरह में कुल उनहत्तर हज़ार पदों के रिक्तियों के सापेक्ष चयनित व नियुक्ति अभ्यर्थियों के हेतु विद्यालय आवंटन के संबंधित ये बात की गई है। महोदय, ये उपरोक्त विषयक है जिसके सापेक्ष उनहत्तर हज़ार रिक्त पदों के सापेक्ष छत्तीस पाँच सौ नब्बे अभ्यर्थियों के लिए चयन नियुक्ति के उपरांत विद्यालय आवंटन की कार्रवाई 25 एवं 27 जनवरी 2021 को ऑनलाइन प्रक्रिया के माध्यम से किए जाने के संबंध में है। और इसमें स्पष्ट है कि ये जो न्यायालय के आदेश हैं, सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के उपरांत इकतीस दो सौ सतहत्तर अभ्यर्थियों की नियुक्ति के उपरांत द्वितीय चरण में शेष छत्तीस पाँच सौ नब्बे अभ्यर्थियों के लिए चयन नियुक्ति हेतु जनपद स्तर पर दिनांक दो बारह दो हज़ार बीस से चार बारह दो हज़ार बीस तक काउंसलिंग की कार्रवाई पूर्ण की गई थी और पाँच दिसंबर को जितने भी अहर अभ्यर्थी थे उनको नियुक्ति पत्र निर्गत किया गया था। अब इन नियुक्ति पत्र निर्गत करने के बाद लगातार ये अभ्यर्थी अपने अपने जिलों के मुख्यालय पर यानी बी एस एस कार्यालय पर, बी आर सी पर अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहे थे और फिर उसके बाद जो रिमेनिंग विसंगति के कारण जिनकी काउंसलिंग नहीं हो पाई थी उनकी दिनांक 20 जनवरी एवं 21 जनवरी को काउंसलिंग तथा 22 जनवरी को उनको नियुक्ति पत्र दे दिया गया। उनको भी विद्यालय की आवंटन की प्रक्रिया एक साथ संपन्न कराई जाएगी। और यही बात मैं लगातार बोल रहा था कि जितने भी वो जो त्रुटि सुधार वाले अभ्यर्थी हैं उनको भी साथ ही लेकर इसीलिए चला जा रहा है और इसीलिए छत्तीस पाँच सौ नब्बे नवनियुक्त शिक्षकों को विद्यालय आवंटन में देरी हो रही थी ताकि उनके जो बिछड़े साथी हैं त्रुटि सुधार के अंतर्गत जो रह चुके हैं वो छूट ना जाएं। इसी साथ में, इसी क्रम में छत्तीस पाँच सौ नब्बे के साथ साथ सबको एक साथ नियुक्ति दे दिया जाए ताकि कोई पीछे ना रह पाए। और यही कारण है कि अब जाकर ये बात संपन्न होने जा रही है। नवनियुक्त अध्यापकों के लिए विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया बहुत ध्यान से अब सुनिएगा और फिर आपको कुछ भी ना समझ में आए तो कमेंट करने की कोशिश करेगा जिस पॉइंट पर आपको त्रुटि लगे या जिस पॉइंट पर आपको अनसुलझा सा महसूस हो। सबसे पहले अध्यापक अध्यापिकाओं को विद्यालय आवंटन ऑनलाइन प्रक्रिया के माध्यम से दिनांक 25 एवं 27 जनवरी 2021 को किया जाएगा। दूसरा, नियुक्त सहायक अध्यापकों की तैनाती नियमावली 2008 अद्यतन संशोधित 2010 एवं तद विषयक निर्गत शासनादेशों के अनुसार किया जाएगा। अध्यापकों की सूची निम्नवत तैयार की जाएगी, बहुत ध्यान से समझिएगा। पहला, सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में प्राप्त गुणांक के आधार पर दिव्यांग महिला की अवरोही में सूची तैयार की जाएगी। देखिए, सबका यही काम होगा, आपका जो गुणांक है वही मैटर करेगा। इस बात को बहुत ही अच्छे से समझ लीजिए मित्रों। अभी तक आपको क्रम संख्या एक निर्धारित की गई होगी, आप जाके सिग्नेचर कर रहे होंगे। ये बात मैंने बहुत इंपॉर्टेंटली की है कि गुणांक ही सबसे बड़ा मैटर, सबसे बड़ा रोल प्ले करता है हर जगह पर, चाहे आप ट्रांसफ़र लें, म्यूचुअल के अंतर्गत आएँ, विद्यालय आवंटन की ये कार्रवाई के अंतर्गत आएँ, काउंसलिंग के अंतर्गत आएँ, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है गुणांक आपका। दूसरा, सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में प्राप्त गुणांक के आधार पर दिव्यांग पुरुष पहले दिव्यांग महिला आएंगी, टॉप गुणांक से लेकर सबसे लोवेस्ट गुणांक तक उनको दिया जाएगा। फिर उसके बाद फिर गुणांक आपके दिव्यांग पुरुष आएंगे, उनको भी यही अवरोही क्रम में उनकी सूची तैयार की जाएगी गुणांक के आधार पर।
फिर तीसरे नंबर पे आएंगे सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में प्राप्त गुणांक के आधार पर महिला अध्यापिकाओं को आपके अवरोही क्रम में सूची तैयार उनकी की जाएगी, उनको विद्यालय की सूची उनकी उपलब्ध है। फिर अंत में आपके प्राप्त गुणांक के आधार पर पुरुष अध्यापकों की अवरोही क्रम में सूची तैयार की जाएगी। ये चार हो गए। अब पांचवें पॉइंट है कि नियुक्त दिव्यांग अध्यापक अध्यापिकाओं के अतिरिक्त विशेष आरक्षण का लाभ प्राप्त कर नियुक्त अध्यापक अध्यापकों को उनके गुणांक के आधार पर उनसे संबंधित सूची में रखा जाएगा और सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में गुणवत्ता अंक समान होने की दशा में क्या होगा। पहला, अब यहाँ पर देखिए यही बात मैंने स्टार्टिंग में डिस्कस की है कि जब दो अभ्यर्थियों का, दो नियुक्त अध्यापकों का गुणांक सेम हो जाएगा तब क्या होगा, तब अधिक जन्मतिथि के अध्यापक अध्यापिकाओं को अवरोही क्रम में तैयार सूची में ऊपर रखा जाएगा। यानी कि आपका गुणांक मान लीजिए सेम है दोनों लोग का, तो जो ज़्यादा एज वाले हैं यानी कि जिनका डेट ऑफ बर्थ अधिक है, अधिक इन द सेंस कि जिनका एज ज़्यादा है आपसे, उनको पहले प्रेफरेंस दी जाएगी क्योंकि उनकी उम्र ज़्यादा है और वो उनका सर्विस पीरियड कम होगा, ऑब्वियस सी बात है, तो उनके उनकी ऊपर ज़्यादा पहले प्राथमिकता दी जाएगी। दूसरा कि जन्मतिथि समान हो, अगर अब देखिए गुणांक भी सेम हो गया और डेट ऑफ बर्थ भी सेम होगी, तब क्या देखा जाएगा, तब वहाँ पर अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर के क्रम में अध्यापक अध्यापिकाओं को सूची में ऊपर रखा जाएगा। यानी कि ध्यान समझने की कोशिश करिएगा, जैसे मान लीजिए एक अभ्यर्थी ए है, एक अभ्यर्थी बी है, इनका गुणांक मान लीजिए सत्तर है, सत्तर दशमलव दो दो, इनका भी मान लीजिए सत्तर दशमलव दो दो, यानी कि अब ये तो सेम हो गए। अब इनका को किसको पहले चयनित किया जाएगा, जिसकी डेट ऑफ बर्थ अधिक हो, अधिक इन द सेंस मान लीजिए ए का डेट ऑफ बर्थ है, आ, एक एग्जांपल ले रहा हूँ, एक जनवरी एक एक सन दो हज़ार उन्नीस सौ अस्सी मान लेता हूँ एक एग्जांपल, और इनका है एक एक उन्नीस सौ चौरासी, तो इसमें ए को प्रेफरेंस दे दी जाएगी। गुणांक सेम है यद्यपि, लेकिन इनकी डेट ऑफ बर्थ अधिक है, यानी कि ये पहले जन्म लिए हुए हैं तो इनकी उम्र अधिक है, इनको प्राथमिकता दी जाएगी। अब मान लीजिए किसी केस में कि ये भी चौरासी की जगह अस्सी, दोनों डेट ऑफ बर्थ सेम हो जाए तो, तो यहाँ पर इनका लेटर देखा जाएगा, यानी नाम का, इनका मान लीजिए नाम ए से स्टार्ट है और इनका नाम बी से स्टार्ट है, तो इनको पहले प्राथमिकता दी दी जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर I hope ये कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा। अब आगे आ जाते हैं, विद्यालयों की सूची तैयार किस प्रकार से की जाएगी। पहला है कि नियुक्त अध्यापक अध्यापिकाओं को ग्रामीण क्षेत्र के विद्यालय आवंटित किए जाने हैं। जिला अधिकारी द्वारा नगरीय सीमा के विस्तार किए जाने के कारण नगरीय क्षेत्र में अवस्थित विद्यालयों में किसी भी दशा में पदस्थापन की कार्रवाई नहीं की जाएगी। यानी नगर क्षेत्र के विद्यालय में आपको विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया आपको नियुक्ति नहीं दी जाएगी, पहली बात। दूसरा, विद्यालय की सूची तैयार करते समय यह ध्यान अवश्य रखा जाए कि यू डायस कोड 2019 के आधार पर चयनित विद्यालय ग्रामीण क्षेत्र में अवस्थित परिषदीय प्राथमिक विद्यालय ही हैं दूसरा, तीसरा, कंपोजिट विद्यालय के अंतर्गत प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत अध्यापक अध्यापिकाओं की संख्या आधार पर उक्त विद्यालय को सूची में सम्मिलित किया जाए। ठीक है, वहाँ पर संख्या के आधार पर है। चौथा, जनपद में आवंटित अभ्यर्थियों की संख्या के सापेक्ष पाँच अतिरिक्त रिक्तियों को जोड़ते हुए, ये मैंने, ये तो पहले ही विज्ञप्ति जो जारी की गई थी शॉर्ट नोटिफिकेशन, उसमें बोला गया था, रिक्तियां प्रदर्शित की जाएंगी। इस हेतु सर्वप्रथम शिक्षक विहीन विद्यालय पहले होंगे, फिर एकल शिक्षक विद्यालय की रिक्तियों को सम्मिलित किया जाएगा। तत्पश्चात यदि अन्य रिक्तियों की आवश्यकता होगी तो दो शिक्षक वाले विद्यालय में जिनका छात्र अध्यापक अनुपात सर्वाधिक है में एक शिक्षक तैनात किया जाएगा। पांचवा, विद्यालयों का चिन्हांकन यूडाइस जो है, यूडाइस कोड पर उपलब्ध दिनांक तीस नौ दो हज़ार उन्नीस के अध्यापक एवं छात्र संख्या जो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा सत्यापित है उसके अनुसार विकास खंड विद्यालयवार वैकेंसी मैट्रिक्स तैयार की जाएगी। विद्यालय में रिक्त पदों की गणना में कार्यरत शिक्षा मित्र अनुदेशकों को नहीं जोड़ा जाएगा। याद रखिएगा, जो अध्यापकों की संख्या देखी जाएगी सिर्फ सिर्फ सहायक अध्यापकों की संख्या वहाँ पर देखी जाएगी, न कि अनुदेशक या फिर आपके शिक्षा मित्र। सर्वप्रथम शिक्षक विहीन विद्यालय की सूची सर्वाधिक छात्र अध्यापक अनुपात के आधार पर अवरोही क्रम में तैयार की जाएगी। एकल शिक्षक वाले विद्यालय की सूची सर्वाधिक छात्र अध्यापक अनुपात के आधार पर अवरोही क्रम में तैयार की जाएगी। फिर वहीं आपके दो शिक्षक वाले अध्यापक उसी अवरोही क्रम में उसको रखा जाएगा। यदि छात्र अध्यापक अनुपात समान होने की दशा में अंग्रेजी वर्णमाला के अवरोही क्रम में तैयार की जाएगी आपकी ये डिटेल। अब अगला है कि विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया का क्रम क्या रहेगा। सबसे पहले शिक्षक विहीन अध्यापक विद्यालय में कम से कम दो शिक्षक को तैनात किया जाएगा। फिर उसके बाद एकल विद्यालय में कम से कम एक और शिक्षक तैनात किया जाएगा। तत्पश्चात दो शिक्षक वाले विद्यालयों में यदि रिक्तियों की आवश्यकता होगी तो जिनका छात्र अध्यापक अनुपात सर्वाधिक होगा इसमें एक और शिक्षक दे दिया जाएगा। विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया में सबसे पहले दिव्यांग महिला को उनके विकल्प के आधार पर विद्यालय आवंटित किया जाएगा, फिर दिव्यांग पुरुष, फिर उसके बाद महिला अध्यापिकाओं को और अंत में पुरुष अध्यापिकाओं को उनके विकल्प के आधार पर विद्यालय आवंटन किया जाएगा। फिर अलग अलग टाइम स्लॉट दिया गया है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, हर जिले की विज्ञप्ति जारी कर दी जा रही है। कई जिले का आपने देखा होगा, उसमें स्पष्ट है कि 25 तारीख को इस टाइम स्लॉट में दिव्यांग आएंगे, फिर इस टाइम स्लॉट में महिलाएं आएंगी, 27 तारीख में इस टाइम स्लॉट में पुरुष अभ्यर्थी आएंगे। अलग अलग सभी जगहों का है। तो ये बीएससी इसके ऊपर है कि वो महिला अध्यापिकाओं, दिव्यांग एवं महिला अध्यापिकाओं एवं पुरुष अध्यापकों को विकल्प प्राप्त करने हेतु निर्धारित तिथि के अनुसार आप टाइम स्लॉट दे दिया जाए, जिसमें वो आकर अपना संबंधित अध्यापक अध्यापिकाओं को विज्ञप्ति के माध्यम से वो डिटेल बता सकें। निर्धारित तिथि में बहुत इंपॉर्टेंट अब समझ लीजिए, जो उपस्थित नहीं होता है किसी भी दशा में कोई प्रतिस्थानी अनुमन्य नहीं होगा। दूसरा, आपको लेकर क्या आना है कि संबंधित अध्यापक अध्यापिकाओं को नियुक्ति पत्र एवं अपनी पहचान पत्र यानी voter ID card, Aadhaar card, PAN card के साथ उपस्थित होना है। तो जो आपका नियुक्ति पत्र है वो आपके पास होना चाहिए और आपका एक ID proof, valid ID proof आपके पास होना चाहिए विद्यालय आवंटन के समय। और एक बात और समझ लीजिए, कम से कम दो से तीन सेट अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपके वो तैयार करके फाइल तैयार कर लीजिए, क्योंकि आपको फिर वहाँ से बीआरसी जाना पड़ेगा और फिर बीओ आख्या लिखेंगे विद्यालय ज्वाइन के लिए। आप फिर वहाँ से जाएंगे आप विद्यालय पर, विद्यालय ज्वाइन करेंगे, फिर वहाँ पर आपका एक सेट पूरा डॉक्यूमेंट लग जाएगा, फिर वहाँ से फिर बीआरसी पर। तो ये कम से कम दो से तीन सेट अपने डॉक्यूमेंट आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है ना। और फिर ये सारी चीज़ें डिटेल है, मैं इसको पूरी पीडीएफ को टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल करा दूंगा, आप एकदम परेशान मत होइएगा, इसको डिटेल में पढ़ लीजिएगा और जो भी आपको समझना है आप ज़रूर पूछने की कोशिश करिएगा। अब यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंटली मैं बता दूँ, आपको कार्यभार ग्रहण कब करना है, जो इम्पोर्टेंट बात है। संबंधित अध्यापक अध्यापिकाओं को आवंटित विद्यालय पर दिनांक 4 फरवरी 2021 तक अपने तैनाती वाले विद्यालय में योगदान देना अनिवार्य है। 4 फरवरी 2021 तक आप सभी, यानी 25 या 27 तक आप सभी को पता चल जाएगा विद्यालय कौन सा है, तब से लेकर 4 फरवरी तक आपको अपने विद्यालय में ज्वाइन करना है। इस बात को बहुत अच्छे समझ लीजिए। उसके बाद फिर आपका डिटेल मानव संपदा पोर्टल पर अपडेट किया जाएगा। फिर उसके बाद सारी आप सर्टिफाइड अध्यापक हो जाएंगे उस ब्लॉक के, उस विद्यालय के और उस जनपद के। तो इस बात को बहुत अच्छे समझ लीजिएगा। बाकी डिटेल आप पढ़ लीजिएगा, इसमें जो भी आपको ना समझ में आए आप ज़रूर पूछ सकते हैं। आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं। आपके पेशेंस का, आपके संयम का ये प्रतिफल है जो आप लोगों को मिलने जा रहा है, तो उसकी ढेरों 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 शुभकामनाएं। बाकी के latest update के लिए बने रहिए। Best of luck, thank you so much.